हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो आज हम बात करेंगे adani energy solution और adani green energy के बारे में। 780 के आसपास का प्राइस है, इसने यहाँ पर क्लोजिंग दी जहाँ पर इसने सपोर्ट था और इंट्राडे में वो सपोर्ट तोड़ा भी था और उसके नीचे इसने क्लोजिंग दी है। तो यहाँ पर आज भी जो है वॉल्यूम हालांकि जो है कम रहा था पिछले दिनों के मुकाबले, लेकिन ये गिरावट तो हुई है, लेकिन पूरे बाज़ार के अंदर आज गिरावट थी। इसके ऊपर हमने डिटेल में चर्चा की। साथ ही साथ अदानी ग्रुप के ऊपर जो है एक न्यूज़ भी थी, खबर भी थी कि इसराइल के अंदर जो ये हो रहा है, जो न्यूज़ है उसका जो है असर इसके बिजनेस के ऊपर, जो इसराइल के अंदर इसका जो बिजनेस है उसके ऊपर इफेक्ट पड़ सकता है अदानी पोर्ट का। और उसके ऊपर इसका एक बयान, बड़ा बयान भी आया है, वो वीडियो आप ज़रूर देखें अगर आपने अब तक नहीं देखा है तो। हम फिलहाल इसकी दोनों की हम बात करेंगे। तो अब मतलब कि एक क्लियरिफिकेशन उसको अदानी ग्रुप की तरफ से आया है, तो हो सकता है कि अब एक थोड़ा सा हल्का सा जो है पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है अगर मार्केट के अंदर कल के दिन अगर स्टेबिलिटी आती है तो। अदानी टोटल गैस का जो हमने वीडियो बनाया अभी इस वीडियो के जस्ट पहले का, वो आप देख सकते हैं। उसके ऊपर जो है मार्केट के बारे में भी जो है हमने जो थोड़ी सी डिस्कशन की है कि एक तो ये क्रूड ऑयल के प्राइस और यूएस मार्केट आज कैसा बिहेव करते हैं उसके ऊपर जो है डिपेंडेंट रहेगा कल का हमारा बाज़ार। अभी इसके यूएस के फ्यूचर कितने हैं उसके ऊपर जो वो वीडियो जो है आप देख ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि अगर वो डिस्कस हम इस वीडियो के अंदर करेंगे तो वो ये वीडियो फिर लंबा हो जाएगा। दो स्टॉक के बारे में यहाँ पर बात करनी है। फिलहाल हम देखें तो यहाँ पर 780 का प्राइस है, सपोर्ट के करीब पहुँचा है, तो पॉसिबिलिटी यहाँ पर रहती है कि कल के दिन अगर मार्केट स्टेबल रहता है तो थोड़ा सा बाउंस बैक इसके अंदर आ सकता है। फाइव और नाइन डेज़ के मूविंग एवरेज को डेफिनेटली आज इसने तोड़ा है। पूरे बाज़ार के अंदर ही गिरावट थी, अच्छे अच्छे स्टॉक गिरे हैं, सिर्फ अदानी ग्रुप ही नहीं। और इसका आप सबको पता है कि रीज़न क्या है, बड़ी खबर थी। फिर भी अगर देखें तो यो हमारे मार्केट अगर आप देखेंगे तो अच्छा खासा यहाँ पर इसने जो स्ट्रेंथ दिखाई, ज़्यादा नीचे नहीं गए है, ऊपर आने की कोशिश की लेकिन वहाँ पर टिका ही नहीं, वापस से थोड़ा सा नीचे आया और 19,500 के ऊपर निफ्टी ने क्लोजिंग दी। पंद्रह मिनट का चार्ट अगर आप इसका देखें तो आज सवेरे ही अगर आप देखेंगे तो सबसे पहले इसका जो अच्छा खासा प्रेशर था और इसका रीज़न एक तो मार्केट भी थी, मुझे ऐसा लग रहा है कि एक तो मार्केट का भी करेक्शन था, साथ ही साथ जो खबर थी उसका भी जो है इसका अंदर जो है ये एक रीज़न हो सकता है गिरावट का। लंबी कैंडल है, बड़ी एक जो है रेड कैंडल बनी थी यहाँ पर और उसके बाद लगातार इसी सिनारियो के आसपास जो है इसने क्लोजिंग दी। अब यहाँ पर अभी देखें तो इसके जो क्लैरिफिकेशन दी है उसके चलते है जो है कल के दिन हो सकता है कि इसका इफेक्ट कुछ पड़ सकता है पूरे ग्रुप के ऊपर, क्योंकि ज़्यादातर अगर देखें तो जो इसके एक कंपनी के अंदर जो भी मतलब कि खबर आती है अगर वो उसके अंदर थोड़ी सी आज जो कि अदानी पोर्ट के अंदर जो अच्छी खासी गिरावट थी तो उसके चलते भी जो दूसरी कंपनी के ऊपर भी जो थोड़ा सा सेंटिमेंटल इफेक्ट जो है पड़ सकता है। कई बार ऐसा होता है, मतलब कि अगर एक के अंदर गिरावट आती है तो उसका असर थोड़ा सा जो है दूसरे शेयर के ऊपर भी पड़ता है, ऐसा यहाँ पर मुझे लग रहा है। तो आगे हम देखें तो पंद्रह मिनट का चार्ट तो हमने देखा, अब देखते हैं इसका वीकली चार्ट। तो यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे जो सपोर्ट एरिया है वो नज़दीक है। अगर आप देखें तो यहाँ पर अगर आप देखें तो पिछली कई बार जो है इसी प्राइस के आसपास जो है इसने सपोर्ट लिया है 780 के आसपास, और अभी इस जोन के आसपास जो है ये जो प्राइस है यहाँ पर इस पिछले दिनों के अंदर बल्क डील या ब्लॉक डील भी हुई थी, वो भी हम यहाँ पर देखेंगे। जैसे कि आपने ये लंबा चार्ट यहाँ पर लगाया है और ये आप वॉल्यूम देख सकते हैं, ये जो रेड कलर का वॉल्यूम है, तो यहाँ पर जो है बल्क डील या ब्लॉक डील हुई थी और ये भी प्राइस अगर आप देखेंगे तो इसी प्राइस के आसपास है जो यहाँ पर ये अभी है 780 के आसपास। तो यहाँ पर एक पॉसिबिलिटी बनती है कि यहाँ पर से एक जो है इसके अंदर बाउंस बैक आ सकता है, सपोर्ट इसको मिल सकता है। और अगर इसके नीचे का अगर सपोर्ट देखे तो अगर ये इस जोन को तोड़ता है तो जो है यहाँ पर एक जो भी यहाँ पर ये कप एंड हैंडल का पैटर्न बना था, तब इसने जो है यहाँ पर इस <clears throat> zone के आसपास जो कि 740 से लेकर 750 का जो जोन है, इस जोन के आसपास जो है एक सपोर्ट लिया था। तो नेक्स्ट सपोर्ट जो है इसका ये हो सकता है, अगर ये इसको आ, मतलब कि ज़्यादा इसके अंदर गिरावट आती है तब की बात है, जो कि ये भी लेवल जो है ज़्यादा दूर है नहीं, तीस चालीस रुपये ही दूर है फिलहाल। अभी सात सौ अठहत्तर के आसपास इसने क्लोजिंग दी है। तो ये तो हो गई सपोर्ट की बात। अगर रजिस्टेंस की बात करें तो अब डेफिनेटली जो पहले सपोर्ट था अब ये वो जो है इसके लिए रजिस्टेंस बनेगा। और जैसे कि एक तो 800 का जोन है, उसके बाद देखें तो 820 और 830 का जो जोन, फिलहाल हम इसी की बात करेंगे। शॉर्ट टर्म की अगर बात करें तो उसके बाद देखें तो 850 900 का जोन भी है, लेकिन उसके बाद हम बात में करेंगे जब ये इस लेवल को पार करेगा या फिर वहाँ तक जाएगा तब। शॉर्ट टर्म की बात करें तो सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है यहाँ पर ये दिख रहे हैं। और दूसरे अब देखिए तो adani green energy की भी हम बात कर लेते हैं तो नौ सौ अड़तीस का प्राइस है, इसके अंदर भी अगर देखें तो ढाई परसेंट के आसपास की, सवा दो परसेंट ढाई परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिली। और यहाँ पर भी अगर आप देखें तो ये भी एक अगर देखें तो इसके अंदर भी कहीं ना कहीं जो है एक सपोर्ट जोन के आसपास ये पहुंच रहा है, ऐसा लग रहा है। Because कि यहाँ पर भी आप देखेंगे तो इस जोन के आसपास ये बड़ी जो है इसको आपको ये वॉल्यूम बार दिख रहा है, यहाँ पर भी जो है एक बल्क डील या ब्लॉक डील हुई थी इस प्राइस के आसपास, और वो प्राइस था 920 के आसपास, जो कि अभी 938 का इसने वहाँ पर क्लोजिंग दी है, तो सिर्फ अठारह बीस रुपये ही जो दूर है। और यहाँ पर इसका वीकली चार्ट अब हम देखें तो यहाँ पर भी अगर देखें तो एक हायर लो की सिचुएशन यहाँ पर बन रही है। अभी जो फाइनल लास्ट जो लो यहाँ पर बनाया था जो कि तकरीबन 910 रुपये के आसपास था, यहाँ पर टिक किया हुआ है, वो लेवल भी अभी देखें तो काफ़ी दूर है। तो हो सकता है कि इससे पहले भी अगर कुछ अच्छी न्यूज़ आए या फिर बाज़ार में थोड़ी सी स्टेबिलिटी रहे तो थोड़ा सा बाउंस बैक जो है यहाँ से ये मतलब कि आ सकता है, मतलब कि यहाँ से रिवर्स हो सकता है ये। और हालांकि ये शेयर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा भी यहाँ पर जो है एक चार्ट के ऊपर लग रहा है, because कि ये ज़्यादातर अगर इसने टाइम अगर देखें तो 900 से लेकर ऊपर में हज़ार रुपये के बीच में जो है एक रेंज में घुमा है, नीचे आता है फिर बाउंस बैक आता है। ऊपर में अगर देखें तो हालांकि ज़्यादा तेज़ी नहीं आई, लेकिन ज़्यादा करेक्शन भी नहीं आया, एक नीचे से ऊपर में जब बाउंस बैक आया था तब। और इसका अगर आर एस आई आप देखोगे तो इसका आर एस आई भी देखें तो थर्टी थ्री थर्टी फोर के आसपास है अभी। तो जब आर एस I thirty के करीब आता है, इकतीस बत्तीस थर्टी या फिर इसके थोड़ा सा नीचे भी, तो जो इसको ओवरसोल्ड भी कह सकते हैं टेक्निकल चार्ट की भाषा में अगर देखें तो। और इससे पहले भी अगर आप देखेंगे जैसे कि यहाँ पर ये जो वाइट कलर की लाइन है, अभी जो आर एस आई इस जोन के आसपास है थर्टी के आसपास, तो यहाँ पर इसके पहले आया था तब इसके अंदर जो है एक बाउंस बैक आया था, यहाँ पर आया था, उसके बाद यहाँ पर आया था तब भी एक बाउंस बैक आया था। तो पॉसिबिलिटी बनती है कि अगर ये थर्टी के करीब आता है, थोड़ा सा और नीचे आता है, तो ये एक तो ये यहाँ से भी बाउंस बैक आ सकता है अगर मार्केट के अंदर रिकवरी आई तो, या फिर बाउंस बैक आया तो, या फिर थोड़ा सा और ये नौ सौ के बीस, नौ सौ बीस के आसपास आए तो वहाँ से जो है हो सकता है इसके अंदर जो है एक बाउंस बैक आने की कोशिश ये कर सकता है। और तो सपोर्ट और रजिस्टेंस जो है वो हम देख लेते हैं। जैसे कि 940 का प्राइस इसके आसपास का प्राइस है, नीचे में देखें तो एक तो ये 920 का ही जोन अच्छा खासा सपोर्ट दिख रहा है, उसके नीचे देखें तो 900 का जोन। और ये दोनों ही शेयर जो है मुझे ऐसा लग रहा है कि लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे रह सकते हैं। शॉर्ट टर्म के लिए जो है वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी रह सकती है मार्केट की उठापटक के जरिए या फिर कोई खबरों के चलते, बाकी लॉन्ग टर्म के लिए अच्छे रह सकते हैं। और यहाँ पर बात हो रही है पॉसिबिलिटी की। और अब ये 920 से 900 का जोन, पहले शॉर्ट टर्म की बात करें तो यहाँ पर जो है ये अच्छा खासा सपोर्ट दिख रहा है। और रजिस्टेंस की बात करें तो अभी जो है क्योंकि आज इसके अंदर अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली तकरीबन सवा दो परसेंट के आसपास की, तो पहला रजिस्टेंस जो है अभी इसका नज़दीक दिख रहा है 950 का जोन, और उसके बाद देखें तो 980 का जोन, उसके बाद 1000 और 1020 का भी जोन है। लेकिन फिलहाल हम इसकी बात अभी नहीं करेंगे, शॉर्ट टर्म की बात करें एक से दो दिन की, तो अभी ये जो है दोनों को दोनों रजिस्टेंस दिख रहे हैं यहाँ पर। और कल के दिन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा पूरे बाज़ार के लिए। और आज देर शाम को भी मतलब कि यूएस मार्केट क्लोज कहाँ देते हैं वो जो है काफ़ी देखना बनता है, काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है। क्रूड ऑयल के प्राइस कहाँ पर जाते हैं। और अदानी टोटल गैस का वो वीडियो देख ले, उसके अंदर जो है हमने थोड़ी सी डिटेल में चर्चा भी की है मार्केट की, तो वो भी आप ज़रूर देखें। और हमारी कम्युनिटी पोस्ट को भी देखें। आज को अगर कुछ शेयर अच्छे हो गए तो उसके ऊपर हम वो हम वहाँ पर शेयर भी ज़रूर करेंगे। और मार्केट जब चालू हो फ्रेंड्स तब भी आप देखा ज़रूर करें, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ अगर अच्छे शेयर हमारे रडार के ऊपर आए, कुछ अच्छी न्यूज़ आए तो वो हम वहाँ पर शेयर करते हैं। आज के वीडियो में इतना ही। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, आप कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पज़ के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई बाय सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.